फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Pico Iyer की एक शॉर्ट्स ऐसे के बारे में जिसका नाम है Why We Travel, यानी आखिर हम क्यों घूमते हैं। और इस ऐसे में बताया गया है कि ट्रैवलिंग के कितने फ़ायदे होते हैं, ट्रैवलिंग करने से हमारी लाइफ में क्या पॉजिटिव चेंजेस आते हैं और ट्रैवलिंग करना क्यों ज़रूरी होता है। इस तरह की बातों को इस ऐसे में डिस्कस किया गया है। बहुत ही पॉपुलर ये ट्रैवल जर्नी के लिए माना जाता है और कहा जाता है कि जितने भी ट्रैवलर्स हैं जो घूमना चाहते हैं, नई जगहों को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, उन्हें ये ऐसे ज़रूर पढ़नी चाहिए। फ्रेंड्स, इस ऐसे के राइटर का नाम है Pico Iyer और इनका रियल नेम था सिद्धार्थ पीको राघवन आयर। उनका जन्म हुआ है 11 फरवरी 1957 में। ये एक ब्रिटिश बॉर्न एसेइस्ट और नॉवलिस्ट हैं और अपनी ट्रैवल राइटिंग के लिए ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हैं। साथ ही इन्हें कई अवार्ड्स भी दिए गए हैं, जैसे Guggenheim fellowship, honorary doctor of human letters, Chapman University, इस तरह के अवार्ड्स दिए गए हैं। और इनकी फेमस वर्क्स में video night in Kathmandu, the lady and the monk, the global soul, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़कर इस स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, इस एसे की शुरुआत से ही इस एसे की जो टाइटल है Why We Travel, इसका जवाब मिलना हमें शुरू हो जाता है। सबसे पहले ये राइटर कहते हैं कि हम ट्रैवल क्यों करते हैं, ताकि हम खुद को खो सकें और साथ ही खुद को पा सकें। फ्रेंड्स, ट्रैवलिंग जो होती है वो खुले दिल से की जाती है। जब आप नई नई जगहों को जाते हैं, नई नई जगहों को एक्सप्लोर करते हैं, तो आपको जो फीलिंग मिलती है वो कभी भी रिटर्न जर्नल से नहीं मिल सकती। अगर आप किसी की रिटर्न जर्नी पढ़ेंगे पढ़ेंगे कि कोई घूमने गया और उसने ऐसा किया, तो आपको उस तरह की फीलिंग नहीं मिल सकती है जो फीलिंग आपको खुद के घूमने से मिलती है। इसलिए ट्रैवलिंग करने से क्या होता है, हम नई चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं और फिर ये जानते हैं कि ये सारी नई चीज़ें जो हैं वो हमें कितना पसंद आती है या हमें पसंद नहीं आती हैं। इस तरह की बातें पता चलती हैं। ट्रैवलिंग से क्या होता है कि हमारी जो ignorance है, जिन चीज़ों को हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं, जिन चीज़ों में हम विश्वास नहीं रखते हैं, ये सोचते हैं कि ये चीज़ें झूठी हैं, वो सारी चीज़ें हम समझ पाते हैं, उनकी पीछे की सच्चाई को जान पाते हैं और साथ ही ट्रैवलिंग क्या करती है, हमारी knowledge को बढ़ाती है। अब ये बात बहुत ही सिंपल है, आप एक नई जगह को जाएंगे तो वहाँ की रहन सहन को समझेंगे, वहाँ की डिशेस को समझेंगे, लोगों के ख्यालों को समझेंगे और ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपकी सोच को और भी ज़्यादा बेटर करेगी, आपकी सोचने की जो क्षमता है उसे अच्छा बनाएगी, तो आपके knowledge में भी एक तरह से कह सकते हैं कि इम्प्रूवमेंट होती है। फिर साथ ही आगे यहाँ पर ये जो राइटर हैं ये कहते हैं कि जर्नी करने का या ट्रैवल करने का एक और बहुत ही अच्छा रीज़न होता है।
राइटर कहते हैं कि जब आप ट्रैवल करते हैं तो आपकी जो सोच होती है, आपकी जो डाउट्स होती हैं, जो भी आपके मन में एक तरह से कह सकते हैं सर्टेनिटीज़ होती हैं, उन सभी को आप पीछे छोड़ते हैं। आप एक नई जगह जाते हैं तो आपको सही तरीके से नहीं मालूम कि आप वहाँ पर क्या एक्सपेक्ट करें, आपको क्या चीज़ें वहाँ पर मिल सकती हैं, और इसलिए आपकी जो सोच है, आपकी जो knowledge है, वो हमेशा वहाँ पर काम नहीं आती है। आपको एक बिल्कुल न्यू एक्सपीरियंस मिलता है, एक नए सिरे से एक नई जानकारी के साथ आपको वहाँ पर शुरुआत करनी होती है और ये कहीं ना कहीं आपके मोराल को बूस्ट करता है, आपको एक बेटर इंसान बनने में भी मदद करता है। क्योंकि जब आप एक नई जगह को जाते हैं और उसके जो ट्रेडिशंस है उसे एक्सेप्ट करते हैं, उसे समझते हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपकी पर्सनैलिटी को भी इफ़ेक्ट करता है। अब एक बात और यहाँ पर गौर करने वाली है कि अक्सर दो वर्ड्स को एक समझा जाता है। पहली वर्ड है टूरिस्ट और दूसरी वर्ड है ट्रैवलर। अक्सर लोग इन दोनों को सेम समझते हैं, लेकिन इनके बीच में एक छोटी सी डिफरेंस होती है और वो डिफरेंस होती है इनके अजम्पशंस की, इनकी बिलीफ की और इनके बिहेवियर की। जो टूरिस्ट होता है उसके बारे में कहा जाता है कि वो पूरे रास्ते सिर्फ कंप्लेन करता है कि ये कैसी जगह है, यहाँ का पानी अच्छा नहीं है, यहाँ का एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है, मैं क्यों यहाँ आया, क्यों मैंने ये जर्नी की, इससे अच्छा तो मैं अपने घर पर ही था। जबकि जो ट्रैवलर होता है वो चीज़ों को कंपेयर करता है, लेकिन उसमें कोई नेगेटिव एटीट्यूड नहीं होता, वो चीज़ों को पॉजिटिवली देखता है। वो कहता है कि हाँ, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बिल्कुल एक जैसी हैं और मुझे एक नया एक्सपीरियंस मिला, एक नया नज़रिया मिला। तो ये बेसिक डिफरेंस होता है एक टूरिस्ट और एक ट्रैवलर में। साथ ही यहाँ पर राइटर कहते हैं कि जब कोई आदमी ट्रैवल करता है, वो एक नई जगह जाता है, तो क्या होता है, वो अपनी पुरानी लाइफ को पीछे छोड़ कर जाता है। अपनी पुरानी लाइफ में चाहे लोग उसे किस भी तरह से जज करते हों, उसके कामों को जज करते हों, जब वो एक नई जगह जाता है तो लोगों को पता नहीं होता कि वो आखिर कैसा है और फिर लोग उसे जज नहीं करते, बिल्कुल एक न्यू एटीट्यूड से लोग उसे देखते हैं। तो ये एक नया एक्सपीरियंस होता है हर किसी के लिए। एक नई एक्सपीरियंस को फील करना, एक नई लाइफ को जीना, ये सब कब पॉसिबल होता है तो जब आप एक नई जगह को ट्रैवल करते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, एक बात और यहाँ पर कही जाती है कि ट्रैवल करने से आपको दो चीज़ें एक साथ महसूस होती हैं। पहली तो ये कि आप जहाँ भी जाते हैं वहाँ की जो साइट्स हैं, वैल्यूज़ हैं, वहाँ की जो प्रॉब्लम्स हैं, उन्हें हो सकता है कि आप इग्नोर करते आए हों, लेकिन जब आप वहाँ ट्रैवल करते हैं, उस जगह को जाते हैं, उस जगह की सारी प्रॉब्लम्स को फेस करते हैं, तो आप इन चीज़ों को बेहतर समझते हैं। और साथ ही दूसरी चीज़ यहाँ पर ये कही जाती है कि आपके अंदर कहीं ना कहीं एक हिस्सा होता है जो उन चीज़ों को समझ पाता है, उन चीज़ों से खुद को जोड़ पाता है जो शायद अभी तक बहुत रस्टी था, खुलकर सामने नहीं आ पा रहा था।
तो जब आप इन नई जगहों को जाते हैं तो आपके अंदर का एक हिस्सा जो होता है वो कह सकते हैं जाग उठता है, उन प्रॉब्लम्स को समझने की कोशिश करता है, उन बिलीव्स को, उनकी व्यूज़ को समझने की कोशिश करता है। और इस तरह से ना सिर्फ आपका knowledge बढ़ रहा है, आपकी इंटेलिजेंस भी ग्रो कर रही है। ट्रैवलिंग करने से एक और फ़ायदा ये होता है कि ये आपकी इमेजिनेशन को प्रूव करने में आपकी हेल्प करता है कि आपकी इमेजिनेशन कितनी सही और कितनी गलत थी। जैसे आप किसी एक जगह घूमने जाते हैं तो वहाँ जाने से पहले आपके मन में उस जगह के बारे में कुछ थॉट्स होते हैं, कुछ व्यूज़ होते हैं कि ये जगह ऐसी होगी। मगर जब आप वहाँ जाते हैं तो आप अपनी आँखों से उस जगह को देखते हैं, वहाँ की खाने की चीज़ों को देखते हैं, घूमने की चीज़ों को देखते हैं, एनवायरनमेंट को देखते हैं और तब आपको पता चलता है कि आपने जो व्यूज़ रखे थे, जो थॉट्स रखी थी, वो कितनी सही और कितनी गलत थी। तो इस तरह से हम कह सकते हैं ट्रैवलिंग जो है वो बहुत ही ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस है। सिर्फ इसलिए नहीं कि वो आपको एक नया एक्सपीरियंस देता है या वो आपको काम करता है, आराम देता है, बल्कि इसलिए क्योंकि ट्रैवलिंग से कहीं ना कहीं आपकी knowledge इम्प्रूव हो रही है, आप एक बेटर पर्सन बन रहे हैं और साथ ही इस दुनिया को देखने का आपका जो नज़रिया है वो भी समय के साथ चेंज हो रहा है, बदल रहा है। तो फ्रेंड्स, ये थी Pico Iyer की एसे Why We Travel. ये बहुत लंबी एसे है, मैंने कोशिश की है कि आपको शॉर्ट में इसकी जो जिस्ट है वो समझ में आए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।